TB का infection हमारे देश में एक बहुत कॉमन बीमारी है। यह infection किसी भी एज ग्रुप में हो सकता है, बच्चों से लेकर बूढ़े तक। पर टी बी का infection जब यंग एज ग्रुप के लोगों में होता है तो इसका सीधा सीधा प्रभाव पड़ता है उनकी फर्टिलिटी पर। आइए अब हम डिटेल में डिस्कस करते हैं कि टी बी का infection फर्टिलिटी को किस तरीके से प्रभावित करता है। टी बी का infection प्राइमरीली होता है lungs में, लेकिन यह infection बोन्स में, ब्रेन में, इंटेस्टाइन में, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स में भी फैल सकता है। अगर यह infection पुरुषों को प्रभावित करता है तो यह उनके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जैसे कि टेस्टीज़ उनको नष्ट कर देता है, जिससे कि उनके शुक्राणु बनने की क्षमता या तो कम हो जाती है या ख़त्म हो जाती है, या फिर नलियों में रुकावट के कारण सीमन में शुक्राणु नहीं आ पाते हैं, जिसके हम बोलते हैं नॉन ऑब्स्ट्रक्टिव एजोस्पर्मिया। अगर टी बी का infection महिलाओं में होता है तो यह उनकी फैलोपियन ट्यूब, ओवरी और यूट्रस की लाइनिंग, जिसे कि हम एंडोमेट्रियम कहते हैं, उसे प्रभावित करता है। टी बी का infection ट्यूब्स को नष्ट करके या तो उन्हें ब्लॉक कर देता है। यह infection ओवरीज में अगर हो तो ओवरीज की अंडा बनाने की क्षमता या तो कम हो जाती है या ख़त्म हो जाती है। यूट्रस की अंदरूनी परत, जिसे हम एंडोमेट्रियम कहते हैं, कई केसेस में देखा है कि या तो वह पूरी तरीके से डैमेज हो जाती है या फिर उसमें अंदरूनी जाली पड़ जाते हैं, जिसे कि हम एशरमैन सिंड्रोम कहते हैं। अगर टी बी का इलाज लेने के बाद भी आप नेचुरली कंसीव नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसे में आईवीएफ इसका एक सक्सेसफुल इलाज है। जिन पुरुषों के शुक्राणु नहीं बनते हैं या नलियों में रुकावट है, ऐसे पुरुषों में हम टीसा या पीसा पद्धति के द्वारा शुक्राणु प्राप्त कर सकते हैं और इक्सी पद्धति के द्वारा उन शुक्राणुओं को इस्तेमाल करके भ्रूण बना सकते हैं। जिन महिलाओं की ट्यूब्स या तो ख़राब हो चुकी है या उनमें रुकावट आ चुकी है, ऐसी महिलाओं को इंजेक्शन के द्वारा उनके अंडे बनाए जा सकते हैं और उन अंडों को शरीर से बाहर निकाल करके भ्रूण बनाने में इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर आपके यूट्रस की लाइनिंग, जिसे कि हम एंडोमेट्रियम कहते हैं, उसमें जाले पड़ गए हैं या वो पूरी तरीके से नष्ट हो चुकी है, तो हिस्टेरोस्कोपी के द्वारा उन जालों को हटाया जा सकता है और दवाइयों के द्वारा नई एंडोमेट्रियम को बनाया जा सकता है। आईवीएफ टी बी के पेशेंट में एक बहुत सक्सेसफुल इलाज है।